नमस्कार जहिन दोस्तों आर्सी फिजिकल एकडमी यूटूब चनल में आप लोगों का स्वागत है बहुत ही बड़ा बदलाव हो चुका है जी यहां दोस्तों इंडियन आर्मी अगने बीर के यारो राची में जो ग्राउंड था वो बदल गया है वो पहले जो 390 मिटर का ग बन चुका है जो बच्चे सोच रहे हैं कि 400 मिटर से और ज्यादा बढ़ा ग्राउंड है 490-670 का ग्राउंड है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है टोटल मेजर्मेंट के हिसाब के बाहर निकल जा रहा है आपको किसी तरह के कोई भी डिफिकल्ट वहां पर फिल नहीं हुआ किसी तरह कोई समस्या वहां पर देखने को नहीं मिलेगी जो बच्चे सोच रहे कि बहुत ज्यादा बड़ा गराउंड हो गया है वो बच्छे या तो छोटा गराउंड में ट्रे रणिंग उल्टा होगा जैसे कि आप लोग देख रहे हैं वहाँ पर यहां से ठीक आपको उल्टा रणिंग करना होगा आप लोगों को मैप के माधियम से समझाते हैं अभी ग्राउंड का ट्रैक पूरा जैसे पहले मुबाइल के जैसे था मगर अभी एक दम बिल्कुल ग्राउंड के जैसे से हो गया है यहां पे आप लोग देख रहे हैं सम्याना लगा हुआ है उसके जस्ट बगल से आपको रणिंग स्टार्ट होगा क्योंकि यहां पे आपक और यहां पे आपका गुड का बॉक्स बनाए हुआ है और रणिंग ऐसे होगा रणिंग ऐसे होगा चुकि यहां से आप लोग को रणिंग ओगा मह Nepuous टिफुकल यह है कि इधर से ढलन है और इधर थोड़ा-सा हलका हलका चड़हान है जो कि आपको अच्छा फेस करने के ल इस सेड में फुरह डलान है आप इधर से पेश अप करेंगे और इधर से थोड़ा सा टाइट होके या इजी होके भी आप आएंगे तो आपका रनिंग कम्प्लीट होगा बिल्कुल इसी तरह से ग्राउंड है और आप लोगों का रनिंग उल्टा होगा जी हां दोस्तों आप लोगों का टोटल ग्राउंड है जो की बिल्कुल यहां से आपका स्टार्टिंग होगा यहां से आपका रनिंग स्टार्ट होगा और इसी तरह से बिल्कुल आपका ग्राउंड है जो की पॉफिक सेटेलाइट से आप लोग देख पा रहे हैं यह आपको पॉफिक की अब लोग देख रहे हैं यह आप लोगों का जो ट्रैक है उसमें देखें डिस्टेंस जो है वो चार जीरो 400 मितर का टोटल डिस्टेंस ते यह वाकिंग के कारण से 1.56 टैम लगा है और यह आप लोगों का ग्राउंड और 400 मितर का डिस्टेंस बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि इसमें इंची टेप से नापने से जादा बड़ा होगा नगर यह से टलाइट से नापने से नापने से जादा बढ़ा होगा इससे एकुरेशी बहतर साय भी कोई हो और इंडिन आर्मी जादा रनिंग नहीं कराएगा जितना भी है वो 400 मित प्रका ही रनिंग कराएगा लोग चैनल और सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों इंडिन आर्मी अगनी बीरवाले दोस्तों को जरूर सेर कीजिए जैहिंद जैवाद हो